हेलो दोस्तों, मेरा नाम इशेंदु है। Welcome to simply crack. और ये डांस ऑफ इंडिया एक नई सीरीज़ है जो स्टैटिक का पार्ट है। एसएससी में क्वेश्चंस आते हैं इससे, तो हमने सोचा इसको कॉम्प्रिहेंसिवली करेंगे। तो शुरुआत करते हैं। ओके, तो नाट्यशास्त्र, देखिए जब भी art and culture की बात आएगी, उसमें डांस की बात आएगी, तो सबसे पहला नाम नाट्यशास्त्र आपको बिल्कुल सुनने को मिलेगा। और ये नाट्यशास्त्र ये भरत मुनि के द्वारा लिखा गया है और इसी के बहुत सारे ट्रांसलेशन मार्केट में अवेलेबल हैं। तो अब क्या है ये, according to Bharat Muni dance was created along with the drama as a pastime of gods. तो हुआ क्या था, जो भरत मुनि के हिसाब से नाट्यशास्त्र में लिखा हुआ है, जो देवता लोग जो थे वो ब्रह्मा जी को बोले जो आप एक थोड़ा सा एक पास टाइम क्रिएट कर दीजिए। तो उन्होंने कहा चार वेद तो हैं ही, एक पांचवा नाट्य वेदा है जो हम क्रिएट करेंगे और उसमें डांस के बारे में चीज़ें होंगी। और वैसे डांस की बात करें तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस अगर ढूंढा जाए तो सबसे पहले हम भीमबेटका, जो काफ़ी पुराना है, ठीक है, और भीमबेटका केव्स में डांस वाले स्ट्रक्चर्स हैं जो कल के वीडियो में मैंने आपको थोड़ा सा ग्लिम्पस दिया था, जिसमें बहुत सारे इंग्रेविंग्स हैं जिसमें दिखाया जाता है जो लोगों का डांस करते हुए कुछ एलिमेंट्स वहाँ पे मिले हैं, ठीक है। और मोहनजोदारो में, जो कि हड़प्पन कल्चर से बिलोंग करता है, इंडस वैली सिविलाइजेशन का, वहाँ पे भी एक डांसिंग गर्ल फिगर अब देखने को मिला है। तो फिर ऐसा लगता है कि डांस से हमारा रिश्ता काफ़ी पुराना है। The first formal mention of dance is found in Bharat Bharat Muni's famous work Natyashastra. देखिए सबसे पहले डांस का फॉर्मल मेंशन नाट्यशास्त्र में है। अब आप, आपको ऐसे सवाल पूछेगा जो नाट्यशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है, ऑप्शंस देंगे नंदिकेश्वर, भरत मुनि या फिर अदर्स जो भी हैं, ठीक है। तो इसका सही उत्तर होगा भरत मुनि, ठीक है, जिसमें बहुत ही comprehensive and vivid treatise of the various facets of the dance, Indian classical dance. और ये कब आ, ये हुआ था, कंपाइल हुआ था, तो ये हुआ था 200 बीसी से लेके सेकेंड सेंचुरी एडी, यानी कि 400 साल का जो ये पीरियड है, इसी बीच में ये चीज़ें देखने को मिली थी। अब नाट्यशास्त्र के हिसाब से दो बेसिक एस्पेक्ट्स हैं। एस्पेक्ट्स अगर पूछे classical dance के, तो ये एक तो होता है लास्य, जो कि फेमिनिन फीचर दिखाता है, महिलाओं का फीचर दिखाता है डांस में, ठीक है, जिसमें ग्रेस, भाव, रास और अभिनय होता है। और दूसरा होता है तांडव, जो कि मेल एस्पेक्ट दिखाता है डांस का, जिसमें रिदम और मूवमेंट पे एम्फेसिस दिया जाता है। तो पिक्चर में आप देख सकते हैं ये रिप्रेजेंटेशन है लास्य का, और ये जरूरी नहीं है जो ये महिलाएं करें, लेकिन ये फीचर फेमिनिन होता है, ठीक है। और ये तांडव देखिए, जरूरी नहीं है ये पुरुष करें, लेकिन ये फीचर मेल एस्पेक्ट्स का होता है। आगे बढ़े, और जिस जैसे ही हमने नाट्यशास्त्र की बात की और भरत मुनि की बात की, एक और सज्जन थे जिनका नाम था नंदिकेश्वर, उन्होंने लिखा था अभिनय दर्पण, यानी कि डांस का जेस्चर।
ठीक है, मिरर ऑफ एक्सप्रेशंस यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो उनके हिसाब से तीन बेसिक एलिमेंट्स हैं। पहला है नृत्य। ये पूछेगा आपको, ये क्वेश्चन पूछता है जो जैसे कि एसएससी ने पिछली बार पूछा था, जो कौन सा ऐसा डांस है जिसमें तीनों एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं, मतलब डांस, ड्रामा और मीम, माइम। अभिनय दर्पण जो कि नंदिकेश्वर के द्वारा लिखा गया था, ठीक है, उसको तीन, उसमें तीन बेसिक एलिमेंट्स है। पहला तो नृत्य, जिसको एब्स्ट्रैक्ट कहते हैं, जिसमें बेसिक डांस स्टेप्स होते हैं परफॉर्म्ड और rhythmically but devoid of any expression और मूड। जैसे नृत्य का जो वाई है ना, वो समझो आप एक्सप्रेशन है। अब जिसमें वाई नहीं है, यहाँ पे वाई नहीं है तो वो एक्सप्रेशन नहीं है, ठीक है। फिर आता है नाट्य, जो कि आपको पता होगा ड्रामा, ये dramatic representation and refers to the story that is elaborated through the dance recital, ठीक है। उसके बाद नृत्य आता है जिसमें एक्सप्रेशन इन्वॉल्व होता है, तो नृत्य जो जिसके अंदर में सेंटिमेंट्स हो एंड इमोशंस हो, ठीक है, और which includes mime and different methods of expression including mudras of the dance. अभिनय दर्पण में नायक नायिका भाव को भी दिखाया गया है, जिसमें नायक जो है वो डीटी होता है, जो कि देवता होता है, और डिवोटी मतलब जो उसके लिए समर्पित होता है। और इसी में ऐसा मेंशन है, इसमें टोटल 9 रस होते हैं ऑफ इमोशंस और 108 मुद्रा उसको प्रदर्शित करने के लिए होते हैं। मुद्रा का मतलब हो गया जो हैंड एंड फीट, जो एक तरीके का जेस्चर हो गया, फेशियल जेस्चर हो गया, हैंड फीट जो भी कह लीजिए। अब आते हैं classical dance पे। Classical dance introduced by Sangeet Natak Akademi. देखिए, अगर ये कोई पूछेगा जो classical dance को कौन क्वालिफाई करता है, तो ये संगीत नाटक अकादमी करता है। और जो एक और डांस है जो Chhau नृत्य है, वैसे तो टोटल 8 classical dance क्लासीफाई हुए हैं, ठीक है, लेकिन एक और है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा किया गया है, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, जो ये Chhau नृत्य जो ऐड हुआ ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा ऐड किया गया, और बाकी के ये 8 नृत्य यहाँ पे है मेंशन है, जिसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। अब इसके फीचर्स क्या होते हैं indian classical dance के? सबसे पहला चीज़, ये बेसिक रूल्स एंड गाइडलाइंस उसके दिए गए हैं जो नाट्यशास्त्र में, उसी पे ये बेस्ड है, जो कि हमने पहली बार, बार देख लिया था, जो क्यों मतलब नाट्यशास्त्र का क्या रेलेवेंस है। तो पहली बार फॉर्मल मेंशन ऑफ डांस वो नाट्यशास्त्र में ही था, और उसमें जो बेसिक रूल्स एंड गाइडलाइंस दिए गए हैं नाट्यशास्त्र में, उसी पे बेस्ड होता है indian classical dance. उसमें एक और चीज़ देखी गई जो कि वो गुरु शिष्य परंपरा को फॉलो करता है। तो guru passes on the knowledge to the different traditions, traditions बोले तो संप्रदाय, ऑन टू द डिसाइपल, ठीक है। सबसे पहला डांस की बात करें तो हम bharatanatyam की बात करेंगे, जो कि तमिलनाडु का डांस है, बहुत ही फेमस डांस है। bharatanatyam से ही शुरुआत करते हैं, और इसी के साथ हम लोग देवदासी सिस्टम भी, देवदासी प्रथा को भी हम समझेंगे क्या चीज़ होता है। उससे पहले देख लेते हैं ये bharatanatyam है क्या, ठीक है। अगर bharatanatyam के फीचर की बात करें तो भाव, राग, ताल, ये जो भारत है यहाँ से, और नाट्य, classical Indian theatre, fire dance भी इसको कहते हैं, दासी अट्टम कहते हैं, और प्रिकर्सर इसका सदिर था, सदिर अट्टम जिसको कह लीजिए।
थीम शैवाइट है, ठीक है। अब इसकी स्टोरी हम आगे बढ़ेंगे तो आपको समझाएंगे। यहाँ पे अभी nurtured into the temples and the courts of the southern India since ancient times, जिसको दे, देवदासी सिस्टम कहते थे। देखिए पहले एक देवदासी सिस्टम होता था जिसमें कुछ जो डांसर थे ना वो सबसे पहले सेलिबेसी फॉलो करते थे, मतलब वो शादी वादी नहीं करती थी और वो एक टेम्पल में रह के वहाँ पे ही डांस करती थी, जिसको देवदासी सिस्टम कहा जाता था, ठीक है। इसी कारण से इस डांस का नाम दासीअट्टम भी आप देख सकते हैं। और ये थोड़ा सा resemblance of the fire, fire जिस तरीके से होता है उस तरीके से उस रिजेम्बलेंस, इसलिए इसको फायर डांस भी कहते थे। तो देवदासी सिस्टम को क्या था, जो पहले राजा महाराजा महाराजा जो थे तो वो लोग इसको पैटर्नाइज करते थे। कहने का मतलब वो इसको मतलब ये चालू रखते थे, चाहे उसमें खर्चा हो या फिर मंदिर का रख रखाव हो, ठीक है। फिर क्या हुआ, अंग्रेजों का आगमन हुआ, ठीक है। फिर क्या हुआ, जो फिर राजा का छिनता गया, उनका ये राजपाट छिनता गया, तो फिर इन लोगों को कौन देखेगा देवदासी लोगों को, तो फिर धीरे धीरे ये पॉल्यूट होता चला गया, ठीक है। उसमें कुछ ऐसे एलिमेंट्स आ गए जिसके कारण ये बदनाम हो गए और अंततः अंग्रेजों ने इस पर बैन लगा दिया था, ठीक है। दोस्तों आपको बता दें कि देवदासी सिस्टम अभी भी प्रिवेल करता है। हाल ही में 2015 में उड़ीसा में उड़ीसा के गवर्नमेंट ने बोला था कि मेरी हमारी हमारे यहाँ जो लॉर्ड जगन्नाथ टेम्पल में एक लास्ट देवदासी थी उनका भी निधन हो गया था। आंध्र प्रदेश में ने कुछ रिपोर्ट किया जो हमारे यहाँ इतनी हज़ार देवदासियाँ हैं और कहीं कहीं तमिलनाडु केरला में भी प्रिवेल करता है। जब ये डांस धीरे धीरे अपने खत्म होने के कगार पे था तो रुक्मिणी देवी अरुंडेल, ये आप लास्ट में देख सकते हैं यहाँ पे जो नाम है, और ई कृष्ण कृष्णा अय्यर, ई कृष्णा अय्यर बहुत ही बड़े फ्रीडम फाइटर थे, ठीक है। और रुक्मिणी देवी अरुंडेल बहुत ही फेमस नाम है ये। इन्होंने क्या किया था, जो इसको फिर से रिवैम्प करने की कोशिश की, इसको फिर से खड़ा करने का कोशिश किया। और ऐसा कहा जाता है जो जब रुक्मिणी देवी अरुंडेल ने जब एक सेशन बुलाया था वहाँ पे इसका नाम सादिरट्टम की जगह पे bharatanatyam कर दिया, यानी कि भारत का डांस। पहले इसको सदिरट्टम कहते थे जो इसका प्रिकर्सर डांस था। ये क्वेश्चन आएगा जो bharatanatyam का प्रिकर्सर डांस कौन सा है, पहले कौन था, तो ये सदिरट्टम होगा, या फिर bharatanatyam का और क्या नाम है, तो दासीअट्टम हो गया, फायर डांस हो गया, ठीक है। और ये थीम शैवाइट है, एकमात्र डांस है जिसका थीम शैवाइट है, बाकी का राधा राधा कृष्णा या फिर वैष्णवाइट है, वैष्णवाइट समझिए आप, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, एकमात्र डांस है bharatanatyam जिसका थीम शैवाइट है, ठीक है, शिव का। तो देखिए जिस तरीके से इसको पैटर्नाइज चोला और, और पल, पल्लव किंग करते थे, ठीक है। और ये सोलो डांस होता है, perform by only by primarily by females, not only primarily by females, अब मेल भी करते हैं, ठीक है। ये शुरुआत होती है अल्लारिपू से, ठीक है, और कंक्लूडेड विद तिल्हाना और श्लोका, ठीक है। उसके बाद कटक मुखहस्त, ये जो है ना कटक मुखहस्त, ये ओम को सिंबलाइज करता है। अगर क्वेश्चन पूछे जो कटक मुखहस्त जो फेमस जेस्चर है ये कौन सा डांस का है, तो bharatanatyam का है। किसको सिंबलाइज करता है, तो ओम को सिंबलाइज करता है। इंस्ट्रूमेंट इसमें यूज कौन से होते हैं, तो ई मृदंग यूज होते हैं, पेयर ऑफ सिंबल्स यूज होते हैं, तंबूरा यूज होते हैं।
अब थोड़े से और फीचर यहाँ पे समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहली बात इसमें ना bharatanatyam में नीज ऑलवेज बेंट होता है और Nataraj posture inspired, Nataraj inspired movements होते हैं, ठीक है। और ये सोलो डांस किया जाता है प्राइमरली बाय फीमेल्स। देखिए अब ये कुछ कुछ नाम ऐसे हैं जो कि जिन्होंने bharatanatyam को रिवैम्प किया और अच्छी ख्याति पाई। सबसे पहला नाम है रुक्मिणी देवी अरुंडेल का। इन, इनके पति जॉर्ज अरुंडेल थे और इनके बारे में अगर बता दें तो होम रूल मूवमेंट से जॉर्ज अरुंडेल से समझ सकते हैं, जो उनका एनी बेसेंट के काफ़ी के साथ मिलके उन्होंने किस तरीके से होम रूल मूवमेंट को आगे बढ़ाया था, ठीक है। तो रुक्मिणी देवी अरुंडेल वैसे एनिमल लवर भी थी और फर्स्ट जो वाइल्ड लाइफ बोर्ड बैठा हुआ था वो इन्हीं के द्वारा बैठाया गया था। खैर एनीवेज, मृणाली साराभाई भी काफ़ी फेमस हस्ती हैं इस डांस को लेके। मैं चाहता हूँ कि इनके बारे में थोड़ी बहुत आप विकीपीडिया पढ़ लीजिए ताकि क्वेश्चंस जो हैं तो टिक लगा सकते हैं आप। टी बालू सरस्वती जो है वो bharatanatyam की बहुत ही अच्छी डांसर, इनका और भी Kuchipudi हो गया, ओडिसी हो गया, इन सब पे भी पकड़ है, ठीक है। तो कौन ये, अब मैं आपको बताऊँगा ऐसा क्या कारण है वो भी बताऊँगा। मल्लिका साराभाई की बात करें तो ये भी काफ़ी बड़ी हस्ती हैं bharatanatyam की। हाल ही में इन्होंने गुजरात से चुनाव भी लड़ा था आम आदमी पार्टी के साथ, अभी जाके आम आदमी पार्टी ज्वाइन की है, ठीक है। इससे पहले शायद ये नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ी थी, जितनी मुझे जानकारी है। आप एक बार गूगल कर लीजिए तो आपको समझ में आएगा। पद्मा सुब्रमण्यम भी बहुत ही बड़ी हस्ती हैं और गीता चंद्रन को कौन नहीं जानता bharatanatyam को लेकर। आते हैं दूसरे डांस के बारे में, Kuchipudi. अब देखिए भारत का जो मैप है ना, आप देखिए, अगर मैं वैसे ड्रॉ कर दिखा रहा हूँ, जो आप गुजरात हो गया, अब जिस तरीके से ड्रॉ हुआ वही आप समझिए। देखिए उड़ीसा का है आपको ओडिसी, बीच में आंध्रा आता है यहाँ पे Kuchipudi, और ये नीचे में तमिलनाडु में bharatanatyam. तो ये बीच में जो Kuchipudi पड़ता है ना, ये दोनों से, ओडिसी से और bharatanatyam दोनों से इंस्पायर्ड है, ठीक है। तो इसके जो Kuchipudi के जो एलिमेंट्स हैं उसमें आपको साफ दिखेगा जो इसमें bharatanatyam की झलक है या फिर ओडिसी की झलक है, ठीक है। तो वो हम देखेंगे धीरे धीरे, आपको समझ में आता चला जाएगा जब सब आप डांस कर लेंगे। उसके बाद हम जब क्वेश्चंस करेंगे ना तो आपको धीरे धीरे सब कुछ समझ में आने लग जाएगा, ठीक है। अब Kuchipudi के जो डांस की बात करें तो ये सबसे पहले क्या है ना, जो कुछ ग्रुप ऑफ एक्टर्स थे जो कि गाँव गाँव घूमते थे और जिनको कुसेलावाज कहा जाता था, ठीक है। और Kuchipudi derived its name from the Andhra village of Kuselavapuri और कुचेलापुरम, ठीक है, आंध्र प्रदेश का डांस है। और ये नाम आपको रट जाना चाहिए क्योंकि एसएससी इतनी बार इस पर सवाल पूछ चुका है ना, जो आपको रट जाना चाहिए। सेवनटीन सेंचुरी की बात है, सिद्धेंद्र योगी ने एक किताब लिखी थी भाव भामकल्पम शायद, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। Formalised and systemised systematise the tradition, he authored Bhamakalpam, यहाँ पे छुटा हुआ है, सब समझिए यहाँ पे भामकल्पम है, भामकल्पम, ठीक है, and many other plays. With the advent of Vaishnavism, the dance form becomes a monopoly of the male Brahmins. पहले क्या था ना, ये Kuchipudi पे क्या था ना, जो मेल ब्राह्मण्स लोग का एकाधिकार था, आधिपत्य जिसको आप कहते हैं। लेकिन ये अब जाके टूटा है, कैसे टूटा वो भी मैं आपको बताऊंगा। और वो चाहते नहीं थे जो ये फीमेल इसमें आए और ये एक तरीके से पॉल्यूट हो, ठीक है, and begin to be performed at temples. Stories of Bhagavat Purana, जैसा कि मैंने आपको बताया, ओनली बताया ओनली शैवाइट थीम है Bharatanatyam का, अपार्ट फ्रॉम दैट सारे वैष्णवाइट, ठीक है। भागवत पुराण, ठीक है, स्टोरीज ऑफ भागवत पुराण यहाँ पे फॉलो होते हैं, बिकम द सेंट्रल थीम, ठीक है, of the recitals and the dancers came to known as Bhagavatulas, ठीक है। द डांस आप पूछेंगे, ये जो डांसर्स होते हैं जिसको भागवतुलस कहते हैं वो कौन से डांस से बिलोंग करते हैं, तो उसका आंसर होगा Kuchipudi. The dance form gain prominence under the patronage of the Vijayanagara and Golconda rulers. देखिए बाल सरस्वती जिनके पिछले बार में हमने जो यहाँ पे देखा था, ये बाल सरस्वती जी जो है, ठीक है, अब यहाँ पे Kuchipudi में भी जैसा कि मैंने आपको बताया। और रागिनी देवी, ये तो यूएस भी ले गई थी डांस फॉर्म को, ठीक है, revive the dance form. Lakshmi Narayan Shastri, ये नाम आप बिल्कुल याद रखिएगा क्योंकि ये ऐसे पुरुष हैं जिन्होंने महिलाओं की एंट्री कराई थी Kuchipudi में, ठीक है। In the earlier twenty century brought the new particles such as the solo recitals and the female participation. ये पीडीएफ मैं आपको Telegram पे दे दूंगा, ठीक है। आपका बस काम ये रहेगा ना, जो आप हफ्ते डेढ़ हफ्ते पर इसको एक बार आप पलट लेना, पाँच मिनट लगेगा, ठीक है। अन्यथा आपको लगेगा कि आपने सब कुछ पढ़ लिया फिर भी आप भूल जाओगे, एग्जाम में आपको मिस हो जाएगा। लेकिन अगर आप उसको आप हफ्ते दो हफ्ते पर एक बार पलट लोगे ना, पाँच मिनट लगेगा, आप एग्जाम में सारे क्वेश्चन टिक लगा के आओगे, ये पक्का सा गारंटी है, ठीक है। इसमें जो एलिमेंट्स छूटे हैं, अगर मान लो कहीं पे, क्योंकि एसएससी आपको पता है जो बहुत ही एब्रप्ट थीम रखता है, कुछ भी पूछ देता है, तो हम लोग जब एसएससी के क्वेश्चंस करेंगे तो उसमें अगर कोई एलिमेंट्स होगा तो उसको भी देखेंगे, ठीक है। Kuchipudi के थोड़ा सा और इसके बारे में जान लें क्या चीज़ है, सीन है। देखिए फीचर्स की बात करें तो ये देखिए, ये जॉनरे डेवलप हुआ था भक्ति मूवमेंट को लेके। अब बाकी अब सारे डांस ना भक्ति मूवमेंट से रिलेटेड हो जाएंगे, ठीक है। सेवन सेंचुरी एडी की बात हो रही है, ठीक है। Begins by invoking to Lord Ganesha, Lord Ganesh से शुरुआत होती है, उसके बाद वो राधा कृष्णा पे मूव हो जाते हैं, ठीक है, विष्णु पे मूव हो जाते हैं। डांस विद कंबाइंस, देखिए ये ये एग्जैक्टली सवाल एसएससी पूछता है, दो तीन बार तो पूछ चुका है। Dance which combines speech, mime and pure dance, this is Kuchipudi. Kuchipudi की बात करें, ठीक है, तो इसमें क्या होता है ना, इसके रिसाइटल में डांसर में combine the role of singer to into himself and herself as well. अब ये जो डांसर है ना, ये गाएगा भी, तो आपने देखा होगा जो बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो मतलब गाते भी हैं और डांस भी करते हैं। तो ये ऐसा थीम है जिसमें singer sings into himself और हरसेल्फ एज वेल, मतलब गा सकते हैं आप, ठीक है। Hence it becomes a dance drama performance. ये आप याद रखिएगा, ये सवाल बहुत घूम घूम के आता है, बहुत बार आता है। थीम इसका सेकुलर है। टेक्निक की बात करें, कन्या कोले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है जिसके बारे में क्वेश्चन पूछता है। जो कन्या कोले टेक्निक किसका है, तो Kuchipudi का है। क्या है इसमें, तो इसमें फास्ट रिदमिक वर्क, फुटवर्क होता है और स्कल्पचर बॉडी मूवमेंट्स होते हैं, ठीक है। तरंगम भी इसी डांस का पार्ट है, पूछ देंगे जो कन्या कोले तरंगम किसका पार्ट है, तो फिर आप कह सकते हैं ये Kuchipudi का है। Dances on the edge of the brass plate, आपको रेफरेंस के लिए मैंने यहाँ पे ये लगा दिया है, ये तरंगम है, ठीक है। देखते हैं आप, जो ये ब्रास प्लेट है ना, इसके उत्तर ऊपर में डांस किया जाता है, उसमें खड़े होकर देखिए, और माथे पे मटकी भी रख सकते हैं, ठीक है।
और देखिए edge on the dancer on the edge of the brass plate sometimes also balancing a pot of water on his on the head, ठीक है, जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। और दारू, small composition of dance and song को दारू कहते हैं। और जलचित्र नृत्यम, इसमें क्या कहते हैं ना, जो डांसर होता है ना वो फ्लोर पे अपने टोज के सहायता से डांस करते समय वो तस्वीरें बनाते हैं, पिक्चरें बनाते हैं, उसको जलचित्र नृत्यम कहते हैं। तो ओवरऑल अगर क्वेश्चन पूछे ये जो इन्वोकिंग किसमें सबसे शुरू में होता है लॉर्ड गणेश का, तो एकमात्र कुची, Kuchipudi में होता है, ठीक है। और आपको जैसे ये डांस ड्रामा परफॉर्मेंस होता है, क्योंकि इसमें जो डांसर होता है वो गा भी सकता है, सेकुलर थीम होता है, टेक्निक कन्या कोले तरंगम दारू सब इसी का आता है, जलचित्र नृत्यम सारे कुछ Kuchipudi के होते हैं। ये सारे वर्ड्स हाईलाइटेड हैं, आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। ओके, तो अब इसमें कुछ फेमस लोग देख लेते हैं। सबसे पहला नाम जो बार बार एसएससी का बहुत ही फेवरेट है वो सिद्धेंद्र योगी हैं, ठीक है, जिसको आदि गुड़ी ऑफ Kuchipudi कहा जाता है। भामकल्पम इन्होंने लिखा था। बाल सरस्वती के बारे में हमने पहले भी देख लिया था ये कौन है, तो इन्होंने बहुत ही अच्छे से रिवाइवल किया था। रागिनी देवी बहुत ऐसा नाम है, रागिनी देवी इसको यूएस लेके गई थी डांस को, बहुत ही फेमस नाम है ये। राजा रेड्डी एंड राधा रेड्डी बहुत ही कॉमन नाम है। रेड्डी से आप आंख मूंद के आंध्र प्रदेश समझ जाओगे, आंध्र प्रदेश का एकमात्र डांस का Kuchipudi, आप आंख मूंद के टिक लगाओगे, ठीक है। तो ये दोनों जो हैं ये भी डांस को एक नए मुकाम पे ले गए। लक्ष्मी नारायण शास्त्री की बात करें, इन्होंने फीमेल की एंट्री कराई थी, ठीक है। के वी सत्यनारायण ये पुरुष हैं, ठीक है, ये भी अभी भी बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब इस डांस को ऊपर लेके जा गए हैं। स्वप्न सुंदरी की बात हो गई, और Sonal Mansingh को कौन नहीं जानता Kuchipudi के लिए। आते हैं कथकली की तरफ। कथकली केरला, आपको अक्सर ये डांस देखने को मिलेगा और ये बहुत ही एलोबरेट कॉस्ट्यूम वाला डांस है। इसके पहले इस कुछ फीचर्स को जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहली बात मलयालम कथा which means a story and Kali which means play. अब वैसे सवाल ये पूछता है कभी-कभी जो कौन सा डांस ऐसा है जिसमें कथा कहा जाता है, तो वो कथक ही होगा, क्योंकि वैसे तो ये भी एक कथा ही है एक तरीके का, लेकिन वो बाय डिफॉल्ट उसका आंसर कथक होगा, ठीक है, जो कि उत्तर प्रदेश का है। उसके बारे में भी हम लोग देखेंगे क्या चीज़ है। यहाँ पे देख लेते हैं मलयालम कथा which means story and Kali which means play. सबसे ओल्डेस्ट डांस है, evolved out of the earlier dance like Koodiyattam, Mudiyettu, Theyyattam, Shastrakali, Krishnattam, Ramanattam of Kerala. देखिए रामा और कृष्णा का थीम हुआ करता था, रामायण और महाभारत का थीम उठाते थे ये लोग, ठीक है, उससे डांस करते हैं। फाइव एलिमेंट्स ऑफ आर्ट होता है इसमें, नृत्य, नृत्य, नाट्य, गीत और वाद्य, दो एक्स्ट्रा है, ठीक है। Themes are taken from Mahabharata, Ramayana, Purana, जैसा मैंने बताया कृष्णाट्टम और रामनट्टम, रामनट्टम। और मेल आर्ट होता है, ठीक है, female characters are also played by females, ठीक है, not a solo dance, group में डांस होता है, ओपन थिएटर डांस होता है ये, ठीक है। और performance against the green scenery of Kerala, अक्सर टीवी पे भी आपको देखने को मिलेगा जो ये लोग जब डांस करते हैं, खासकर ये भौं चमकाते हुए जो डांस करते हैं, ठीक है, तो पीछे में आपको केरला आ, ये पेड़ वेड़ दिख जाते होंगे इसके नारियल के, और समंदर दिख जाता है, तो ये ओपन एयर डांस है। देखिए वी कृष्ण मेनन इनिशिएटेड केरला कमंडलम, ठीक है, Major exponents are the M V Nair, Kalamandalam Gopi, ठीक है, और कमंडलम रामाकुट्टी नैयर। ये ग्रुप डांस है जैसा कि हमने बताया। अब देख लेते हैं इसमें क्या क्या फीचर है। Male playing female to, male he female का पार्ट फॉलो करते हैं, इलेबोरेट कॉस्ट्यूम होता है, ठीक है, और ये जो चेहरे पे जो कलर होता है वो इनके भाव को दर्शाता है। देखिए intensive facial expressions, colours for characters, green for noble characters, जिनका ग्रीन है तो ये नोबल कैरेक्टर होगा, ठीक है। इसी तरीके से ब्लैक का भी है थीम और रेड का भी है। आते हैं मोहिनीअट्टम की तरफ। मोहिनीअट्टम केरला का डांस है, लास्य एलिमेंट्स डोमिनेट इसमें होता है। जिस तरीके से अब जैसे अब यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है लास्य एलिमेंट डोमिनेट होता है, तो आप ये तो समझ ही गए होंगे जो लास्य एलिमेंट तभी डोमिनेट होगा जब ये महिलाओं का डांस होगा। एलेबोरेट कॉस्ट्यूम नहीं होता, बहुत ही मिनिमल कॉस्ट्यूम होता है, लेकिन व्हाइट एंड गोल्ड कॉस्ट्यूम ये है मोहिनी जी का, ठीक है। जेंटल फुट वर्क होता है और सोलो डांस होता है, ठीक है। ये नाम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो याद रखिएगा। ये Vadivelu developed the Tamil Nattuvanar dance master इसको कहते हैं, ठीक है। Vadivelu, Vadivelu is for Mohiniyattam. अब जैसा अब मोहिनीअट्टम जो केरला का डांस है, ये कथकली और Bharatanatyam डेवलप्ड, मतलब इसका फ्यूजन है, लेकिन it's developed its own identity, ठीक है। ग्रेस फ्रॉम Bharatanatyam और विगर फ्रॉम कथकली। और कथकली वैसे पुरुषों का डांस है, आपको तो जिस तरीके से पता होगा, ठीक है, तो वहाँ से विगर उठा लिया और ग्रेस जो कि महिलाओं का है, ठीक है, तो Bharatanatyam, ठीक है। Mohini means the maiden who charms the onlooker and Attam means the dance, ठीक है। मोहिनी विष्णु भगवान का आपको एक कहानी है माइथोलॉजी के हिसाब से, जो आ, समंदर मंथन के दौरान अमृत जो निकला था, तो देवता लोगों को लगता था अगर ये अमृत पी जाएंगे अगर असुर लोग तो फिर वो अमर हो जाएंगे। तो फिर मोहि भगवान विष्णु को मदद के लिए पुकारा गया। भगवान विष्णु ने मोहिनी आ, ये रूप रखा और उसके बाद सबको मोह लिया और अमृत को पीने से रोक लिया इसको, जितने असुर लोग थे। That's why वो अमर नहीं हो पाए, that's why didn't become invincible. आगे बढ़ते हैं। थीम देखिए इसमें लव एंड डिवोशन है, Vishnu and Krishna as a hero, solo dance होता है वुमन का, ग्रुप डांस कथकली, लेकिन Mohiniyattam solo dance develop during develop from the Devadasi system. Devadasi system का इन्फ्लुएंस आपको हर डांस पर ऑलमोस्ट रहता ही रहता है, Bharatanatyam से लेकर Kuchipudi से लेकर ओडिसी तक, ठीक है। और ये अट्टावकुल कौन से डांस का पार्ट है, तो मोहिनीअट्टम का पार्ट है। इसमें मतलब होता है 40 बेसिक मूवमेंट्स, परकशन यूज। एडक्का, एडक्का एक डमरू की तरह होता है, ठीक है। मैं डमरू बना के देखता हूँ बनता कि नहीं मेरे से। हाँ बन गया, ठीक है। इसमें ये इसमें बजाया जाता है। Costume mix of white and gold. Style रिवाज revived in nineteen century by the Swathi Thirunal, the enlightened ruler ruler of Travancore. नाम याद रखिएगा स्वाति थिरुनल, ठीक है।
ओके, तो मोहिनीअट्टम की बात करें तो कुछ कुछ फेमस नाम क्या है, देखिए सुनंदा नायर हो गई, आ, ये कल्याण कुट्टी अम्मा one of the famous Mohiniyattam dancers, और इसमें इनका नाम आप मत बोलना, ये मतलब कल्याणी अम्मा या फिर कल्याणी कुट्टी अम्मा नाम इनका, ठीक है। जयप्रभा मेनन हो गई, पल्लवी कृष्णन हो गई, गोपिका वर्मा, विजय लक्ष्मी, राधा दत्ता और रिमा श्रीकांत। देखिए ये फोटो अभी आप देख के समझ जाएगा, ये ये सुनंदा नायर जी का, नायर जी का, तो ये मोहिनीअट्टम का ड्रेस वगैरह सब है। ये तो हंड्रेड परसेंट मोहिनीअट्टम का डांस है। यहाँ भी रेमा श्रीकांत जी भी वही पहनी हुई है और राधा दत्ता भी वही पहनी हुई है। तो आगे बढ़े, अब आते हैं ओडिसी की तरफ। ओडिसी यानी कि उड़ीसा। अब यहाँ पे कुछ कुछ सवाल जो पूछे जाते हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। और देखिए इसको रेफर्ड एज ओद्रा मगधी, ओद्र मगधी नाट्यशास्त्र में इसको ओद्र मगधी कहा गया, ओडिसी नहीं कहा गया, ओद्र मगधी कहा गया है। तो पूछा जाएगा ओद्र मगधी कौन सा डांस है, तो ओडिशा। यहाँ तक कि एसएससी कभी कभी सवाल पूछता है जो ओडिसी डांस कौन से स्टेट का है, तो अरे भाई साहब इतना टफ क्वेश्चन <laughs> उड़ीसा का है। खैर एनीवेज, तो ओद्र मगधी अगर पूछते हैं जो कौन सा डांस, आ, कौन सा डांस को कहा जाता है, तो ओडिसी को कहा जाता है, या फिर ओद्र मगधी कहाँ का डांस है, तो उड़ीसा का डांस है, ठीक है। नाट्यशास्त्र में इसका भी मेंशन है। Close association with the temples, poses resemble the sculptures of the famous temples, ठीक है। जैसे लॉर्ड जगन्नाथ है ना मंदिर, अब उसका ये लोग पोज इस तरीके से बनाएंगे जो पोज के मामले में या पोस्चर्स के मामले में सबसे, uh, सबसे अच्छा डांस या फिर मतलब सबसे एलोबरेट डांस ओडिसी को ही कहा जाता है, ठीक है। ये अब ये लॉर्ड जगन्नाथ टेम्पल को भी ये अगर अपनी मुद्राओं से दिखा सकते हैं, जेस्चर से दिखा सकते हैं, पोस्चर से दिखा सकते हैं, ठीक है। अब जैसे भंग, अभंग, त्रिभंग, अतिभंग आर the such poses, आपको समझ में आ गया होगा। और जिस तरीके से ये त्रिभंग पोस्चर है आप देख सकते हैं, ट्रायंगल बनी हुई है, ठीक है। Sculpture like, sculpture like body poses Odissi. और बालों का जो ये जूड़ा होता है वो थोड़ा सा इलेबोरेट होता है जिसको तहिया कहते हैं, ठीक है। और मिनिमल फेशियल एक्सप्रेशन होता है, और ज्वेलरी जो उनका होता है ये सिल्वर ज्वेलरी होता है। ये सारे चीज़ ओडिसी के हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसके तीन सब जॉनरे हैं, एक है महरी, गोटीपुआ और नर्तकी। देखिए महरी का क्या है ना, जो महिलाएं देवदासी सिस्टम को फॉलो करती हैं उसको महरी कहते थे वहाँ पे उड़ीसा में, आप याद रखिएगा, ठीक है। और इसका जो मेल काउंटर पार्ट होता है उसको गोटीपुआ कहते हैं। ये सवाल पिछली बार भी मैंने देखा था, इसमें पूछा था, ठीक है। फिर नर्तकी वो होते हैं जो कोर्ट में डांस करते हैं, रॉयल कोर्ट डांसर्स होते हैं, उनको नर्तकी कहते थे, ठीक है। थीम जैसा कि हमने बताया वैष्णवाइट डांस होगा, लॉर्ड जगन्नाथ फिलोसफी होगा, गीत गोविंदा जयदेव उस समय में आ, आ, गीत गोविंदा को बहुत ही ज़्यादा फॉलो किया जाता था इसमें, और सतरिया जो कि असम का डांस है, ठीक है। Love and separation of Radha and Lord Krishna. Elements की बात करें, मंगलाचरण से स्टार्ट होता है ये डांस, भूमि पूजा पे जाता है और इन द बिगिनिंग, और मोक्ष पे खत्म हो जाता है। कीवर्ड्स मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है क्योंकि कुछ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको जानने चाहिए जो कि ओडिसी डांस से बिलोंग करते हैं, जैसे तहिया, हेयर do, silver jewellery, त्रिभंग जो पोस्चर है देवदासी सिस्टम से बिलोंग करती है, ठीक है।
और इसी का जैसे नाम आएगा तो माधवी मुग्दल का नाम आएगा आएगा। और ये भाई साहब जो हैं केलुचरण महापात्रा, वो अवार्ड भी बहुत अच्छे से लेते हैं और एसएससी में क्वेश्चन भी बहुत अच्छे तरीके से इन पर बनते हैं। तो केलुचरण महापात्रा को बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। रेखा टंडन भी बहुत ही फेमस है, श्रेयसी डे भी फेमस है और संयुक्ता पानीग्रही ये भी ओडिसी से रिलेटेड हैं। देखिए मैंने उन्हीं डांसर्स को इंक्लूड किया जिनका नाम काफ़ी फेमस हो रखा है, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट बहुत भी हैं, लेकिन वो आपके बर्डन बढ़ा देगा पढ़ने के लिए, ठीक है। तो फिर एक तरीके से बैलेंस बनाते हुए हमने उन सब लोगों का नाम लिया है जो कि बार बार पूछता है। जैसे केलुचरण महापात्रा से इतनी बार सवाल आ चुका है एसएससी, तो आपको ये जानना बहुत ही जरूरी है। सिद्धेंद्र योगी का बहुत बार सवाल आ चुका है, तो वो Kuchipudi से रिलेटेड है, तो वो आपको आदि गुरु ऑफ Kuchipudi है, तो वो आपको जानना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। आते हैं कथक की तरफ, और ये डांस पहुंच गया है उत्तर प्रदेश, ठीक है। कथक उत्तर प्रदेश का डांस है, कथक कली केरला का है और कथक उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। तो अगेन ये ये सवाल बहुत बार पूछ चुका है, तो कथाकार कहाँ से बिलोंग, कौन से डांस से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जिसमें कथक और कथकली दोनों ऑप्शन होगा, लेकिन आपका उत्तर होना चाहिए कथक, ठीक है। जो स्टोरी टेलर्स हो गए, genre develop during the Bhakti movement, again जैसे जैसे भक्ति मूवमेंट बढ़ता गया, ठीक है, ये जो भी डांस जो था, जो देवदासी सिस्टम था, ये भक्ति मूवमेंट में लीन होता चला गया, ठीक है। और थीम की बात करें, वैष्णव, राधा कृष्णा, रासलीला, ठीक है। पर्शियन इन्फ्लुएंस भी आया during the Mughal period, both the Dhrupad and the khayal accompanied the dance, ठीक है, ये म्यूजिक हो गया। और वंदना, थाट, जुगलबंदी, कोर्ट डांस है ये, the classical dance from the gharanas, the एकमात्र डांस जिसका घराना होता है, ठीक है, लखनऊ, रायगढ़, बनारस, जयपुर। सवाल उठते हैं, सवाल उठता रहता है जो बिरजू महाराज कौन से घराने से हैं और, और उसमें कौन सा घराना है जो फेमस है, वो भी पूछते रहते हैं। अब डांस के एलिमेंट्स को भी समझ लेते हैं। यूज ऑफ आईब्रोज, कमर स्पिन होता है, leg straight all almost always. तो ये कौन सा डांस है जो जिसमें लेग्स बेंट होता है? Bharatanatyam. और स्ट्रेट किसमें होता है? तो ये होता है कथक में। एंकल बेल्स, घुंघरू, पाजेब जिसको कह लीजिए, इंडियन एंड पर्शियन कॉस्ट्यूम होता है, mixed of Indian and Persian costume, और फास्ट फुटवर्क्स किया जाता है ये, ठीक है। ओके, तो फेमस कथक के फेमस आर्टिस्ट को समझ लेते हैं, पंडित बिरजू महाराज। इस पे सवाल बनता ही बनता है, कौन से घराने से, कहाँ बनते हैं, क्यों। लच्छू महाराज, लच्छू महाराज की एक बहुत ही अच्छी कहानी मैंने कहीं पर पढ़ी थी, एक हिंदू में आर्टिकल आया था, जो ये था ना, एक लच्छू महाराज थे जो तबला वादक थे और वो बहुत ही अच्छे तबला बजाते थे, और उनका ये एक एप्रीहेंशन रहता था, जो ये वाले लच्छू महाराज ज़्यादा फेमस हो गए। खैर एनीवेज, शंभू महाराज आ, हो गए। शोभना नारायण बहुत ही आ, फेमस कथक डांसर है। इनके आ, इनके बारे में अगर आपको बता दें थोड़ा बहुत, आ, ये मिनिस्ट्री ऑफ ये, ये Indian audits and account service में रह चुकी हैं और कॉमनवेल्थ में भी थी, बहुत ही बड़े बड़े डिपार्टमेंट संभाल चुकी हैं और सिविल सर्वेंट हैं, सर्वेंट थी बेसिकली। कुमारी कमला बहुत ही फेमस आर्टिस्ट, बॉलीवुड में देख, देखने को आई थी ये, ठीक है। सुनैना हजारीलाल अग्रवाल हो गए, पंडित दुर्गालाल हो गए, ये सब बहुत ही फेमस है। प्रेरणा श्रीमाला होगी, रानी करना हो गई और सितारा देवी। सितारा देवी के बारे में बता दें आपको, ये के आसिफ की वाइफ हैं, के आसिफ जिन्होंने मुगले आजम बनाई थी। फिर आता है Manipuri, मणि, Manipuri डांस कहाँ से है, ये लाख टके का सवाल है जिसका उत्तर है मणिपुर। खैर एनीवेज आगे देखते हैं। देखिए भाई फीचर क्या है ना, ये youngest and the oldest dance of India. क्यों ओल्डेस्ट तो है ही है, इसका वर्जन यंगेस्ट होता चला गया, ठीक है। टू ट्रेडिशंस लाई हरोबा एंड खम्बा तोबी, ठीक है, ये दोनों से इंस्पायर्ड हैं ये। लाई हरोबा कहाँ का डांस है? मणिपुर। खम्बा तोबी कहाँ का डांस है? मणिपुर। ये दोनों फोक डांस में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। और ये दोनों बहुत ही फेमस डांस है, कंफ्यूज नहीं होना है, ओके। वैष्णव हिंदुइज्म, वैष्णव हिंदुइज्म को फॉलो करता है ये, taken from the Puranas and the Gita Govinda. अब सवाल आएगा जो जोगोई रास राधा क्या है, तो ये राधा कृष्णा की रास लीला है, ठीक है। अगर सवाल पूछे जो रास लीला कौन से डांस से बिलोंग करता है, वो कथक से। Radha Krishna Ras Leela is also the part of Manipuri, ठीक है। प्योर फीमेल डांस होता है ये, प्योर फीमेल डांस, ये दोनों जो हैं ये फीमेल ही हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगर प्योर मेल डांस कौन सा होता है? कथकली। प्योर फीमेल डांस कौन सा होता है? आ, ये Manipuri, ठीक है। And the faces of the females are generally covered with a thin veil along with the long skirt. ये देखिए फीमेल बनी हुई है, ठीक है, एक पतली सी थिन वेल होती है, जो एक तरीके का पर्दा होता है, और ये बहुत ही लॉन्ग स्कर्ट है। अब आप इसको देख के, लॉन्ग स्कर्ट को देख के अंदाज़ा तो लगा सकते हैं जो कोई फास्ट फुटवर्क तो होगा नहीं, क्योंकि इतना बड़ा जो स्कर्ट जो है, तो फिर जेंटल फुटवर्क होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं लॉन्ग स्कर्ट, जेंटल फुटवर्क, कौन सा डांस? Manipuri. राजा भागचंद्र ऑफ मणिपुर, इस पर इतनी बार सवाल बना है मत पूछो, ठीक है। Raja Bhagchandra Manipur who revived it in eighteenth century, ठीक है। ये डांस खत्म हो गया था, लेकिन एटीन सेंचुरी में इनको, इन्होंने राजा भागचंद्र ने इसको फिर से रिवाइव किया, जिस तरीके से सिद्धेंद्र योगी ने Kuchipudi को किया, ठीक है, रुक्मिणी देवी अरुंडेल ने Bharatanatyam को किया, राजा भागचंद्र ने Manipuri को किया, ठीक है। Rabindranath Tagore introduce it in the Shanti Niketan, ठीक है। Manipuri ड्रम पुंग, अगर सवाल पूछेगा पुंग चोलम कहाँ का फोंग डांस है, तो आपको पता होगा इसका उत्तर क्या होना चाहिए, ठीक है। वैसे आप Manipuri ड्रम पुंग एक तरीके का ड्रम होता है, is the soul of the dance. Music instruments like the pena, kartal, bansuri and small cymbals are also used, ठीक है। अब आपको डांस के फीचर्स को समझ लेते हैं। देखिए कोई भी फेशियल मूवमेंट तो होगा नहीं, क्योंकि इतना हैवी कॉस्ट्यूम है यहाँ पे, तो फिर कॉस्ट्यूम पे ज़्यादा जोर है, ठीक है। फीमेल ओनली डांस है, मेल Manipuri में दोनों फीमेल होते हैं, ठीक है। थिन वेल होता है, लॉन्ग स्कर्ट होता है, जेंटल फुटवर्क होता है, ग्रेसफुल मूवमेंट्स होते हैं। देखिए भाई फेमस नाम अगर देखा जाए तो गुरु, गुरु बिपिन सिंह, ठीक है, प्योर फीमेल डांस है, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे एक याद नाम ये रखिएगा, गुरु बिपिन सिंह, ठीक है। और इनको कौन नहीं जानता, ये हैं झावेरी सिस्टर्स। एसएससी के सवाल इन पे इतने बनेंगे मत पूछो, वहीं से फेमस हो गई होंगे इतना। और इनका नाम है नयना, रंजना, सुवर्णा एंड दर्शना एंड गुरु बिपिन सिंह। ये रहे गुरु बिपिन सिंह, ठीक है। और ये कहाँ के हैं बताइए, मणिपुर की नहीं, ये लोग हैं गुजरात की, ठीक है।
चलिए पहुंचते हैं, गाड़ी पहुंच चुकी है आसाम, ठीक है। यहाँ पे सतरिया डांस काफ़ी फेमस है, ठीक है। Vaishnav monasteries of Assam called Satras, वहाँ के जो मोनेस्ट्रीज होते थे उसको सतरस कहते हैं, सतरा कहते, सतारा कहते थे, ठीक है। और current form is attributed to the Assamese Vaishnav saint Shrim Shankar Deva. ये नाम बहुत याद रखिएगा, जब यहाँ आसाम में भक्ति मूवमेंट लाने वाले ये व्यक्ति थे, ठीक है, शंकर देवा। इनका इवन बिहार के मैथिली वगैरह सब में भी इन्फ्लुएंस रहा है, विद्यापति जब थे उसके समय में। फिफ्टीन सेंचुरी, सबका काल एक ही था, समय भी, ठीक है। ये भक्ति मूवमेंट का ही काल समझिए। और ये एक तरीके का धर्म है, आप देख लीजिए, ठीक है, एक शरण धर्म, नियो वैष्णवाइट कहा जाता था इनको, ठीक है। थीम इसका भी वैष्णवाइट, शंकरदेव द्वारा रचित, उन्होंने ही सतरिया को ऊपर उठाया था, ठीक है। पार्ट ऑफ अंकिया भावना, एक तरीके का थिएटर फॉर्म है ये अंकिया नाट, ठीक है। और performed with musical compositions called Borgeets, Ankiya नाटक को बोरगीत के द्वारा मिला के कंपोजिशन तैयार किया जाता था। Included many elements of the local dance traditions like Bihu, male monks also called Bhakots. ये देखिए, ये ओजापल्ली डांस से लिया गया। एक और भी पूछा जाएगा, जो ओजापल्ली कहाँ का फोक डांस है? आसाम का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Performed by the male and the female both, male monks also known as Bhakots, ठीक है। अब कुछ जब आपने Kuchipudi पढ़ा था तो वहां पे क्या था? यहाँ पे तो भोकट्स हैं, वहां पे क्या था? बैक करके देख लिया, वहां पे थे भागवथलस और यहाँ पे भोकट्स, ठीक है। Okay, some of the major proponents of this dance are PP Bohra, बहुत ही फेमस डांस, भरत पद्मश्री वगैरह मिला हुआ है, आप जाके जरूर इनके बारे में पढ़ लीजिएगा। मनीराम दत्ता, एक कॉपी लेके बैठिए आप और उसमें नाम वगैरह जरूर लिख लीजिएगा, ठीक है। और इसके बारे में एक दो फीचर बस, ज़्यादा नहीं लिख लीजिए। आप अपने नोट्स बनाइएगा, वो बहुत ही अच्छा रहेगा। वैसे ये नोट्स बहुत ही अच्छा बना हुआ है क्योंकि इसमें फोटोग्राफ्स वगैरह सब कुछ है, तो जो जिसको देख के आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और देखिए सतर, सतरिया में संगीत नाटक अकादमी इन लोगों को मिला हुआ है, उसको मैंने पूरा लिस्ट चिपका दिया। ऐसे ऐसे सवाल पूछता था तो मैंने यहाँ पे चिपका दिया, लेकिन इतना याद रखिएगा तो रखिए, नहीं तो लास्ट का तो याद कर ही लेना आप लोग। ठीक, लेटेस्ट फोटोग्राफ मुझे ट्विटर पे दिखा था, उसको जो मैंने इंक्लूड कर दिया। पद्मश्री टू गोपीराम भय बरगयान और बुरा भकत, ये नाम आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है ये। अब कुछ कुछ वर्ड है ना बहुत ही कॉमन है, जैसे ये बर्ग बयान है, यहाँ पे देखिएगा बरबयान बरबयान बरबयान, ठीक है, बरबयान बरबयान, ठीक है। तो ये सतरिया से रिलेटेड है। तो दोस्तों कुछ अब जैसा कि हमने classical dance कंप्लीट कर लिया है तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे बनते हैं जो हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो पहला सवाल है, who wrote the book Natyashastra? आपको पता है वो भरत मुनि होगा, सबसे पहला चीज़ ही हमने ये पढ़ा रखा है, ठीक है। और दूसरा, Raas denotes to which of the following expression according to the Vedas, Natya Veda क्या हो सकता है? फीलिंग हो सकता है, वर्ड्स हो सकता है, गीत हो सकता है, भाव हो सकता है। इसका उत्तर होगा फीलिंग, ठीक है।
Okay, which of the following represent the feminine aspect, ठीक है, of the dance as per the Natyashastra. दो आपको हमने बता रखा था, एक होता है लास्य, एक होता है तांडव। Lasya is for the feminine aspect और Tandav is for the male aspect, ठीक है। Which of the following represent the male aspect, इसका उत्तर होगा तांडव। आगे बढ़े। Okay, Abhinaya Darpan is the treatise that belong to which of the following personality? Purandardas, Nandikeshwar, Bhanubhuti, Bhavabhuti, Kadambari. मुझे पता है, आपको पता होगा इसका उत्तर Nandikeshwar. Which of the following moves of the classical dance is executed rhythmically and without emotion? जैसा कि हमने आपको बताया, नृत्य, नृत्य और ड्रामा जो था उसका, इसका क्या उत्तर होगा? नृत्य होगा, नृत्य होगा, नाट्य तो इसमें है नहीं, तो इसका सही उत्तर होगा नृत्य, नॉट नृत्य। जैसा कि आपको मैंने याद करने के लिए बता रखा था, जो इमोशन को आप वाई से जोड़ लेना, ये वाई यहाँ पे मिसिंग है तो ये नृत्य होगा। एनीवेज आगे बढ़े। Okay, Tandav is the form of which of the following aspect of the dance? It belongs to नृत्य। इसमें कोई सिर्फ रिदमेटिक मूवमेंट होता है, कोई इमोशन नहीं होता है, ठीक है। Which, uh, who revived the Bharatanatyam? Uh, Rukmini Devi Arundale, जैसा कि मैंने आपको बताया ये रुक्मिणी देवी अरुंडेल है। आगे देखते हैं। Okay, which of the following dances, uh, dance form is known as the ballad of the East in India? देखिए ये इसका उत्तर होगा कथकली। शायद मैंने आपको बताया नहीं बताया, लेकिन कथकली यानी कि the art of telling the story. Story tellers की बात करेंगे तो कथक, स्टोरी टेलिंग की बात करेंगे तो कथकली, ठीक है। Which of the following, uh, which dance form is the source of Rasleela of Brajbhumi? It is Kathak, जो कि यूपी का डांस है। रासलीला कहाँ का डांस है? यूपी, ठीक है। जोगोई, जगोई, जगोई आ, किस डांस को कहा जाता है? इसका सही उत्तर होगा Manipuri. Manipuri को लोकल भाषा में जगोई भी कहते हैं, ठीक है। सतरिया की बात करें तो dance, a classical dance form originates in which of the state? आपको पता है, इसका उत्तर होगा Assam. Okay, which of the following dance form is similar to the Bharatanatyam in terms of mudras and posture? जैसा कि मैंने आपको मैप बना के समझाया था, जो नीचे है तमिलनाडु, यहाँ है उड़ीसा, दोनों का प्रभाव Kuchipudi पे पड़ता है और दोनों के डांस काफ़ी सिमिलर होते हैं। तो यहाँ पे किसके, bharatanatyam किससे सिमिलर है? ओडिसी से, ठीक है। महरी, महरी कहाँ का है? तो ये ओडिसी। गोटीपुआ वाला क्वेश्चन आपको एसएससी बहुत बार पूछा है, महरी वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, ठीक है। तो इसी के साथ ये classical dance खत्म होता है। अब हम लोग फोक डांस ऑफ इंडिया में मूव करेंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, एपिसोड चैप्टर जो कह लीजिए, नेक्स्ट वीडियो में।